Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटे छोटे स्टोरीज़, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारी न्यू वर्ड सीखते हैं, अपने वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी भी मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है Earthquake के ऊपर, यानी कि भूकंप के ऊपर। और इसमें जितने भी हम सेंटेंस देखेंगे मोस्टली आपको वो प्रेजेंट टेंस के अंदर मिलेंगे, कुछ सेंटेंस पास्ट में होंगे और आपको काफ़ी सारे मॉडल्स का यूज इसमें देखने को मिलेगा। स्टार्ट करते हैं reading और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Simply speaking, earthquake means the shaking of the earth surface. Simply speaking, सीधे शब्दों में कहें तो या फिर साफ शब्दों में कहें तो आप ऐसे बोल सकते हैं इसको, Earthquake भूकंप मीन्स अर्थ होता है या मतलब होता है, ठीक है। द शेकिंग, शेकिंग मीन्स होता है हिलना, of the earth, earth surface, earth यानी कि पृथ्वी के सरफेस का, पृथ्वी की सतह का हिलना, ठीक है। शेकिंग यानी कि हिलना, पृथ्वी की सतह का हिलना। तो सिंपली इस सेंटेंस को हम कैसे रीड करेंगे, सीधे शब्दों में कहें तो भूकंप का अर्थ होता है पृथ्वी की सतह का हिलना, सिंपली इस तरीके से। It is a sudden trembling of the surface of the earth. It is, यह है अ सडन ट्रेम्बलिंग, सडन यानी कि अचानक, ट्रेम्बलिंग मतलब क्या हो गया, कांपना या हिलना, ठीक है, एकदम से तेज तेज मूव करना। तो ये एक अचानक कांपना है ऑफ द सरफेस, सतह का, ऑफ the earth, पृथ्वी की। तो यह है पृथ्वी की सतह का अचानक कांपना है। Simply earthquakes certainly are a terrible natural disaster. Earthquake भूकंप, जो भूकंप होते हैं, सर्टेनली निश्चित रूप से, आर मीन्स है अ टेरिबल, अ टेरिबल यानी कि एक भयानक नेचुरल डिजास्टर, एक प्राकृतिक आपदा। डिजास्टर का मतलब होता है आपदा। तो ये एक भूकंप निश्चित रूप से एक भयानक प्राकृतिक आपदा है। सिंपली इस तरीके से इस सेंटेंस को हमें रीड करना है। सिंपल सेंटेंस है ये प्रेजेंट का। फर्दर मोर, इसके अलावा या इसके अतिरिक्त, दोनों ही आप बोल सकते हैं। Earthquakes can cause huge damage to life and property. Earthquakes जो भूकंप होते हैं, कैन कॉज, वो कारण हो सकते हैं, ठीक है। कैन क्या होता है, हमारा मॉडल होता है, और यहाँ पे हम किसके लिए, एबिलिटी बताने के लिए या कई बार जो पॉसिबिलिटीज़ होते हैं उनको बताने के लिए भी कैन का यूज़ करते हैं। तो Earthquake जो हैं वो कैन हो सकते हैं, कॉज कारण हो सकते हैं, ह्यूज डैमेज वो विशाल क्षति का या फिर बड़ी क्षति का, बड़े नुकसान का, क्षति मतलब नुकसान भी होता है, ठीक है, बड़े नुकसान का, टू लाइफ जीवन एंड प्रॉपर्टी और संपत्ति का कारण हो सकते हैं। Some earthquakes are weak in nature. Some earthquake कुछ जो भूकंप होते हैं, आर मतलब है वीक, वीक यानी कि कमज़ोर होते हैं, इन नेचर प्रकृति में कमज़ोर होते हैं, कुछ भूकंप प्रकृति में कमज़ोर होते हैं, एंड प्रोबेबली गो अननोटिस्ड और शायद प्रोबेबली यानी कि शायद, गो अननोटिस्ड, गो मतलब हो जाते हैं, अननोटिस यानी कि ध्यान देने वाले नहीं होते हैं। जिसके आपने देखा होगा अभी कुछ दिनों पहले ही एक भूकंप आया था, उससे किसी को कुछ नुकसान नहीं पहुंचा क्योंकि वो कमज़ोर था। तो कुछ जो प्रकृति, अ, अ, भूकंप होते हैं वो प्रकृति से कमज़ोर होते हैं और वो शायद ध्यान देने योग्य नहीं होते हैं। इन कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट का मतलब क्या होता है? In contrast some earthquakes are major and violent. इसके विपरीत, ठीक है, इसके विपरीत सम अर्थक्वेक्स, कुछ जो, अ, भूकंप होते हैं आर मेजर, मेजर मीन्स बड़े, कुछ भूकंप बड़े होते हैं एंड वायलेंट, वायलेंट का मतलब क्या होता है? अ, वायलेंट मतलब क्या कि जो बहुत ही ज़्यादा तबाही मचा देने वाले होते हैं या बहुत ज़्यादा हिंसक होते हैं। तो कुछ जो, अ, अर्थक्वेक होते हैं वो कमज़ोर होते हैं प्रकृति में और वो शायद ध्यान देने योग्य नहीं है, बट उसके विपरीत कुछ अर्थक्वेक बड़े होते हैं और हिंसक होते हैं, ठीक है। The major earthquakes are almost always devastating in nature. The major earthquakes, major यानी कि जो बड़े अर्थक्वेक होते हैं, जो बड़े भूकंप होते हैं, आर ऑलमोस्ट वो लगभग, ऑलवेज हमेशा, डिवास्टेटिंग का मतलब होता है विनाशकारी होते हैं इन नेचर, वो प्रकृति में हमेशा या लगभग विनाशकारी होते हैं। मोस्ट नोटवर्दी, सबसे योग, अ, ध्यान देने योग्य, नोटवर्दी का मतलब क्या होता है? ध्यान देने योग्य या ध्यान, सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर ध्यान देना है, तो सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली एक चीज़ है the occurrence of an earthquake is quite unpredictable. The occurrence यानी कि घटना, ऑफ एन अर्थक्वेक, एक अर्थक्वेक, अ, भूकंप की जो घटना है, इज मीन्स है क्वाइट अनप्रेडिक्टेबल, वो काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल है। अनप्रेडिक्टेबल का मतलब क्या हो गया, अगर मैं सिंपली आपको मैं समझाऊं तो, कि जिसके बारे में आपको कोई बता ही नहीं सकता कि अब इसके बाद में क्या होने वाला है, अप्रत्याशित उसको हम बोलते हैं हिंदी में। तो कि इसके बारे में आप बोल ही नहीं सकते कि इससे कितना नुकसान होगा, कितने लोगों की मौत होगी, कितने घर गिरेंगे, उसको बोल ही नहीं सकते, अप्रत्याशित। This is what makes, this is यह है व्हाट मेक्स, व्हाट मीन्स क्या, मेक्स यानी कि बनाता है, देम सो डेंजरस, कि इनको इतना डेंजरस, कि इसको इतना खतरनाक क्या बनाता है, ठीक है। टेक्टिक अर्थक्वेक्स, अ, अ, जो अर्थक्वेक होते हैं उनके कुछ टाइप होते हैं, तो एक होता है उसमें से टेक-, अ, टेक्टोनिक अर्थक्वेक। टेक्टोनिक अर्थक्वेक कौन से होते हैं? The earth crust, earth crust जो कि वास्तुकला से संबंधित होते हैं, जैसे कि जो भी चीज़ें बनी हुई होती हैं, जो भी प्रकृति में जो भी वास्तुकलाओं की चीज़ें बनी होती हैं उनसे संबंधित होते हैं। The earth crust comprise of the slab of rocks of uneven shapes. The earth crust, जो अर्थ की जो परत होती है, कंप्राइज, कंप्राइज का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ से, अ, किसी चीज़ से जुड़कर बनना या फिर उसमें शामिल होना।
Of the slab of rocks. Slab of rocks का मीनिंग क्या होता है? स्लेब ऑफ रॉक्स यानी कि रॉक्स मतलब होता है पत्थर, पत्थरों की जो पट्टियाँ होती हैं, स्लेब यानी कि पत्थरों की जो पट्टियाँ होती हैं, ऑफ अनइवन शेप्स, जो अनइवन यानी कि असमान या फिर असमतल शेप में जो होती हैं, आकार में जो होती हैं, तो ये क्या होता है, ये पृथ्वी की कुछ परत, इसमें कुछ परत पृथ्वी की परत शामिल होती है जिसमें पत्थरों की पट्टियाँ होती हैं जो असमान आकार की होती हैं। दीज स्लेब ऑफ रॉक्स, ये जो पत्थरों की पट्टियाँ होती हैं, आर टेक्टोनिक प्लेट्स, वो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं। फर्दरमोर, इसके अलावा there is energy stored here, इसके अंदर जो है कुछ एनर्जी यानी कि ऊर्जा संग्रहित होती है या फिर उसके अंदर होती है, स्टोर मतलब कोई भी चीज़ उसके अंदर होना, वहाँ होती है। These energy causes tectonic plates to push away from each other और टूवर्ड्स ईच अदर। ये जो ऊर्जा होती है, ये जो एनर्जी होती है, कॉज वो कारण होती है टेक्टोनिक प्लेट्स का, टेक्टोनिक प्लेट्स का to push away, push away यानी कि धकेलना, फ्रॉम ईच अदर एक दूसरे को, एक दूसरे को धकेलने का, और या फिर टूवर्ड्स ईच अदर या फिर एक दूसरे को एक दूसरे की ओर धकेलने का, एक दूसरे से दूर धकेलना या फिर एक दूसरे की ओर धकेलने का, ये एनर्जी इसका कारण होती है। ठीक है, एज क्योंकि, एज का मतलब क्या होता है मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ। एज का मतलब क्योंकि होता है, एज का मतलब जैसे होता है, और एज को हम और भी बहुत सारे चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। एज टाइम पासेस, जैसे समय गुजरता है, अब हमने क्या वर्ड यूज़ करा एज के लिए, जैसे, जैसे समय गुजरता है, टाइम यानी कि समय, पासेस यानी कि गुजरता है, पास मतलब गुजरना। द एनर्जी जो ऊर्जा होती है, एंड मूवमेंट और जो गति, गति होती है, बिल्डअप वो बनाती है pressure, pressure between two plates, वो प्रेशर बनाती है यानी कि दबाव बनाती है बिटवीन टू प्लेट्स, दो प्लेट्स के बीच में वो प्रेशर यानी कि दबाव बनाती है। अभी तक ये जो है इतना मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, इसका रीज़न ये है कि आपको ये टॉपिक पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये चीज़ मुझे जाननी है। अगर आपको लगता है इस टॉपिक को मुझे कंटिन्यू करना चाहिए क्योंकि ये और भी बड़ा है, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और ये वीडियो कैसा लगा है ये भी ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री वर्ड्स मैं दे रही हूँ जिनसे आपको सेंटेंस बना करके प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए कि हर वीडियो में आपको मैं ये चीज़ बोलती हूँ। आज का फर्स्ट वर्ड है जिसे आपको प्रैक्टिस करनी है टेरिबल। टेरिबल मीन्स होता है भयानक या फिर भयंकर, दोनों ही आप बोल सकते हो। नेक्स्ट है प्रॉबेबली यानी कि शायद, एंड थर्ड है पासेस यानी कि गुजरना। इन तीनों वर्ड्स आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। अब फर्स्ट वर्ड जो है हमारा डिक्टेशन का वो है Earthquake.
सेकेंड है डिवास्टेटिंग एंड थर्ड है अनप्रिडिक्टेबल। अनप्रिडिक्टेबल। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं इसको कंटिन्यू करना, क्योंकि कई बार हमारे एग्जाम्स में आता है 500 वर्ड्स का एस्से लिखने के लिए, जैसे कि ये ऑलमोस्ट 250 वर्ड्स का एस्से है, बट अगर आपको आता है कि आप चाहते हो कि आपको मैं 500 का शेयर कर दूँ, इसका पार्ट 2 भी मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक जो मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.